नमस्का दोस्तों मैं डॉक्टर सक्ति मिस्रा आज मैं आप लोगों को पुना पाइल्स के बारे में बताऊंगा मैंने पहले भी पिछले वीडियो में बावासीर के बारे में बताया हुआ है जिसमें कॉलिन सोनिया कैन अगर आपको काज गड़ने जैसा दध मलद्वार पे हो मैं कालिन सोनिया कैन बताया हुआ हूँ जिसके से रेगुलर सेवन करने से ततकाल फर्ष्ट खुराक से पेशेंट को अराम मिलता है इसके साथ साथ एसकुलस में काच गड़ने जैसा दध ब्रीडिंग नहीं होती है काच गड़ने जैसा दध होता है लेटिन साफ नहीं होत जिस एक दवा के सेवन करने मातर से ही बवासीर को जड़ से ठीक किया जा सकता है सुरुवाती तीन दिनों के अंदर बवासीर पूरी तरीके से नियंतरित हो जाएगा और यदि इस दवा को लगातार 45 दिन खा लेंगे तो बवासीर जड़ से ठीक हो जाएगा ऐसा मरीजों में फाइदा देखने को मिला है या होमियोपेथिक की बहुत ही कारगर दवाई है यदि कोई बैक्ती ऑपरेशन तक करवा चुका है और उसको पुना पाइस हो गई है तो उसके लिए इस्टेप सिगेरिया प्रियुक्त है इसके साथ इसमें पेट का साफ होना भी बहुत के लिए उससे आतों का मुव्मेंट भी सही होता है समस्त प्रकार का पाइस होता है खुनी बादी या लीवर की वज़े से किदी भी कारण से है कांश्टी पेशन से है वो पूरा जड़ से ठीक हो जाएगा पाइलो जन ड्रॉप पाइलो जन ड्रॉप को 20-20 सुबह दोपहर साम रेगुलर सेवन करने से तीन दिन के अंदर बवाशीर में लाब मिलता है और लगातार 45 दिन पीने से समस्त प्रकार का बवाशीर जड़ से ठीक हो जाता है जिलों को बहुत पुराना पाइस है उनको मैं सज़ेश्ट करूँगा कि सलफा की एक खुराक सुबह सुबह न मेरी स्क्रीन पर वीडियो की स्क्रीन पर एक वाटसाफ दिया हुआ, इस नंबर पर अपना एड्रस मैं भेज कर आप लोग कैस ओन डिलेवरी के माध्यम से कुरियर के दौरा तीन दिन के अंदर दो दिन अंदर जिसकी जितनी जैसी दूरी है आप अपने डिलेवरी के माध करना चाहते हैं वो लोग दो बज़े के बाद का अपॉइंटमेंट मेरे वाटसेप नमबर पर ले सकते हैं धन्यवाद तेंक्यू